नया इंजन, नया कलर और नई लिफ्ट से नवाजा है महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर को। अब ये अपने ऑल न्यू पावरफुल 60 HP के CRDI engine के साथ आता है, जिसे आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं अपनी ज़रूरतों के हिसाब से। अब इसका वो पैंतीस सौ इकतीस सीसी का इंजन भी देखने को नहीं मिलेगा इस ट्रैक्टर में, क्योंकि नए ज़माने के नोवो को एक नए पावरफुल इंजन की ज़रूरत थी। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त rohit yadav और मैं फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज tractor tv पर। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं महिंद्रा की तरफ से आने वाले 2023 के all new CRDI Mahindra Novo 605 DI PP के फोर व्हील ड्राइव मॉडल की। नया इंजन, नया कलर और नई लिफ्ट से नवाजा है महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर को। किसान भाइयों, Mahindra Arjun novo 605 DI में से अब महिंद्रा ने अर्जुन को हटा दिया है। अब ये अपने ऑल न्यू पावरफुल 60 HP के CRDI engine के साथ आता है। एक काफ़ी तगड़े अपडेट की जरूरत थी नोवो 605 DI को, जिसे पूरा करा है महिंद्रा ने। क्या कुछ दिया है इस ट्रैक्टर में, इन सब चीज़ों की बात अपन आगे करेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए आखिरी तक। और किसान भाइयों, इस वीडियो के लास्ट में tractortv.in से एक स्कोर या नंबर मिलेगा, जिससे आपको ये समझने में काफ़ी मदद मिलेगी कि ये ट्रैक्टर पीटीओ पावर, टॉर्क और लिफ्टिंग कैपेसिटी के मामले में अपनी कैटेगरी में कितना बेहतर है। इसलिए वीडियो को पूरा देखें आखिरी तक और जाने कितना स्कोर मिला है Mahindra Novo 605 DI CRDI को tractor tv से। तो किसान भाइयों, महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर में से अर्जुन नाम को हटा दिया है और उस नाम के साथ अब इसका वो पैंतीस सौ इकतीस सीसी का इंजन भी देखने को नहीं मिलेगा इस ट्रैक्टर में, क्योंकि नए जमाने के नोवो को एक नए पावरफुल इंजन की जरूरत थी जो इसे महिंद्रा ने दिया है। अब ये कितना रिलायबल है ये तो आगे चलकर वक्त ही बताएगा, लेकिन अपडेट तो तगड़े करे हैं महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर में। कुछ भी कहो, लीपा पोती वाला काम नहीं करा है महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर में। दिल खुश हो गया। सबसे ज़्यादा प्यार मिलता है महिंद्रा को भारत में, तो उसकी जिम्मेदारी भी है कि वो हमेशा कुछ अच्छा प्रोडक्ट निकाल कर लाए मार्केट में। चलो अब आ जाते हैं ट्रैक्टर पर। तो सबसे पहले बात करते हैं इस ट्रैक्टर के लुक्स की। तो किसान भाइयों, महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर को अपने ऑल न्यू कलर में रंग दिया है। काफ़ी डिमांड थी इस कलर की कि इस कलर को 605 में भी लेकर आए महिंद्रा। थोड़ा बोर सा लगने लगा था वो कलर। वो कलर महिंद्रा के सभी ट्रैक्टरों में आता है, बाकी ग्राफिक्स वगैरह तो डिट्टो सेम है। बस अब महिंद्रा नोवो के बीच में से अर्जुन नाम गायब है, इतना ही चेंज है ग्राफिक्स और लुक्स में। बाकी बोल्डनेस वगैरह तो काफ़ी तगड़ी सी मिलती है इस ट्रैक्टर में शुरू से ही। बाकी लुक्स वगैरह आपके देखे हुए हैं, काफ़ी टाइम से आ रहा है ये ट्रैक्टर मार्केट में, लुक्स वगैरह में कोई चेंज नहीं है। पर्सनली मेरी बात करूं तो मुझे नोवो का लुक शुरू से ही काफ़ी पसंद है और इस कलर में तो मज़ा ही आ गया देखने में। ये मेरी निजी राय है। हालांकि ये कलर 655 755 में काफ़ी टाइम से आ रहा है, लेकिन वो इतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है। काफ़ी प्यारा लगने लगा है ट्रैक्टर इस कलर में। चलो अब बात करते हैं इसके फीचर्स और कंफर्ट की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया दिया है महिंद्रा ने अपने नोवो ट्रिम 4 ट्रैक्टर में।
अब इसमें आपको एकदम नया modern and digital instrument cluster मिल जाता है, एक बड़ी सी TFT digital black and white screen के साथ, जिसमें आपको फ्यूल लेवल और इंजन टेम्परेचर दोनों देखने को मिल जाते हैं और इंजन आरपीएम भी इसी में देखने को मिल जाता है एनालॉग मीटर के साथ। और इसमें अब आपको ट्रैक्टर आवर्स के साथ ट्रैक्टर कितने किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है आप वो भी देख सकते हो। वहीं इसमें आपको powerful work around type headlamp के साथ कार लाइक कॉम्बिनेशन स्विच भी मिल जाता है, जिससे एक ही लीवर से आप ट्रैक्टर के हेडलाइट, अपर डिपर और टर्न इंडिकेटर को बंद चालू कर सकते हो। चलिए अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की। तो किसान भाइयों, ये है open centre hydrostatic dual acting manually operated by steering control wheel वाला पावर स्टीयरिंग सिस्टम। किसान भाइयों, ये डुअल एक्टिंग होने के कारण ट्रैक्टर को काफ़ी ज़्यादा संतुलित रखता है, दाएं बाएं खींचने नहीं देता तेज स्पीड में। सीट और कंफर्ट की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको मिलती है two way adjustable deluxe seat with two helical coil spring suspension और साथ में hydraulic shock absorber damping control के लिए। और इसमें आपको फ्लैट प्लेटफॉर्म मिलता है साइड शिफ्ट गियर लीवर और suspended type brake and clutch pedal के साथ। तो चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर के नए नवेले इंजन की और देखते हैं कि क्या कुछ नया दिया है इस ट्रैक्टर में महिंद्रा ने। तो किसान भाइयों, ये है महिंद्रा का एफ हंड्रेड फैमिली का M T M S C thirty eight series का बी एस फोर अड़तीस सौ तेईस सीसी का वर्टिकल इनलाइन चार cylinder four stroke liquid cooled naturally aspirated common rail direct injection ECU control trim four diesel engine, जिसमें फ्यूल जाता है high pressure common rail electronically operated fuel injection system से और हवा के लिए dry type dual element air filter लगा हुआ है चोक वार्निंग के साथ। और वहीं इस इंजन को ठंडा बनाए रखने के लिए फोर सर्कुलेशन ऑफ कूलेंट और वाटर कूलिंग सिस्टम लगा हुआ है ओवरफ्लो रिजर्वर के साथ। और ये इंजन इक्कीस सौ इंजन आरपीएम पर चलकर लगभग साठ एचपी की ताकत और लगभग दो सौ पैंतीस न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा कर देता है। और वहीं जरूरत पड़ने पर ये इंजन लगभग पैंतीस प्रतिशत तक का बैकअप टॉर्क भी लगा सकता है। और ये CRDI engine होने के कारण आपको तीन पावर मोड भी मिल जाते हैं, डीजल सेवर, नॉर्मल और पावर, तीनों ऑप्शन के साथ, जिसे आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं अपनी ज़रूरतों के हिसाब से। चलिए अब गियर बॉक्स की बात करते हैं। तो किसान भाइयों, ये है तीस गियर वाला reverse forward super subtle shift selector lever के साथ mechanically operated combination of synchro and sliding mesh gear box, पंद्रह फॉरवर्ड और पंद्रह रिवर्स गियर स्पीड के साथ। अगर इसके गियर पैटर्न की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको पाँच आगे के गियर की और पाँच पीछे के गियर की तीन तीन स्पीड मिलेगी। और वहीं इस गियर बॉक्स से आप इसे सामने की तरफ लगभग डेढ़ किलोमीटर प्रति घंटे से तो तैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड से चला सकते हैं। वहीं क्लच की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको क्लच प्लेट की दो यूनिट मिलती है, dry friction pad and plate type clutch plate मिलती है, जिसे डबल क्लच भी बोलते हैं। पहली सस्पेंडेड टाइप क्लच पेडल से ऑपरेट होगी, जिससे ट्रैक्टर कंट्रोल होगा, और दूसरी पीटीओ के लिए, जिसे आप सीट के साइड में दिए गए लीवर से ऑपरेट कर सकते हैं। पीटीओ की बात करें तो किसान भाइयों, यह है तिरपन पॉइंट नौ एच पी की इंडिपेंडेंट पीटीओ क्लच प्लेट के साथ आने वाली 540 स्पीड की लाइव पीटीओ, जो लगभग इक्कीस सौ इंजन आरपीएम पर चलकर 540 आरपीएम की स्पीड से घूमती है। और साथ ही आपको 540 स्पीड इकोनॉमी पीटीओ भी मिल जाती है, जो लगभग 1550 इंजन आरपीएम पर चलकर 540 आरपीएम की स्पीड से घूमती है। और वहीं आपको रिवर्स पीटीओ का विकल्प भी मिल जाता है 540 स्पीड पीटीओ के साथ। हाइड्रोलिक की बात करें तो किसान भाइयों, इसमें आप आपको महिंद्रा की ऑल न्यू महालिफ्ट मिलती है। किसान भाइयों, ये थ्री पॉइंट लिंकेज छब्बीस सौ के की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली कैटेगरी टू की open centre live ADDC type dual acting dual sensing hub के साथ two point sensing automatic draft and गहराई कंट्रोल वाली हाइड्रोलिक सिस्टम। बाकी आपको इस ट्रैक्टर में दो ऑक्सिलरी कंट्रोल वाल्व भी मिल जाते हैं। ब्रेक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको सस्पेंडेड टाइप ब्रेक पेडल के साथ आइल में डूबे हुए मल्टी डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है और वहीं हैंड ब्रेक इस ट्रैक्टर में आपको pawl and ratchet arrangement type मिलता है car like hand brake combination के साथ। टायर और एक्सल की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको आगे नौ पाँच चौबीस आठ पी आर के टायर मिलते हैं करारो के epicyclic type front four wheel drive axle के साथ और वहीं पीछे इस ट्रैक्टर में आपको सोलह नौ अट्ठाईस बारह पी आर के टायर मिलते हैं planetary reduction type drive rear axle के साथ। और इस ट्रैक्टर का वजन है लगभग सत्ताईस सौ पचपन किलो, लंबाई है लगभग बारह फुट, चौड़ाई है लगभग छः फुट पाँच इंच, ऊंचाई है लगभग छः फुट दस इंच, व्हील बेस है लगभग सात फुट और ग्राउंड क्लियरेंस है लगभग एक फुट चार इंच। छाछठ लीटर का डीजल टैंक है इस ट्रैक्टर का और लगभग तीन से तो छः लीटर प्रति घंटे की डीजल खपत है। इस ट्रैक्टर की डीजल खपत इस बात पर निर्भर करती है कि आप ट्रैक्टर से क्या काम करवा रहे हैं और कहां पर चला रहे हैं। कीमत की बात करें तो लगभग बारह लाख तक पड़ता है ये ट्रैक्टर मेरे यहाँ मध्य प्रदेश में और छः साल और पाँच हज़ार घंटे तक की वारंटी मिलती है इस ट्रैक्टर पर। ये निर्भर करता है कहीं पर एक्सटेंडेड मिलती है, कहीं पर ट्रैक्टर के साथ मिलती है। अब बारी है tractor TV डॉट इन के स्कोर की, तो Mahindra Novo छः सौ पाँच डी I P P के टॉर्क को मिलते हैं सौ में से संतानवे पॉइंट, पीटीओ पावर को मिलते हैं सौ में से छियानवे पॉइंट, लिफ्टिंग कैपेसिटी को मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट अगर आप महा लिफ्ट वाला मॉडल ले रहे हैं तो। और वहीं ओवरऑल इस ट्रैक्टर को स्कोर मिलता है tractor tv से सौ में से संतानवे का। तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर को tractor tv से स्कोर मिला है संतानवे का इस ट्रैक्टर की कैटेगरी की तुलना में। और किसान भाइयों, ये नंबर हम आपकी सहूलियत के लिए निकालते हैं, ये कोई मापदंड नहीं है ट्रैक्टर को परखने का। ये नंबर हम हमारी निजी राय के आधार पर निकालते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। वहीं किसान भाइयों, इस स्कोर को निकालने के लिए हमें बहुत मेहनत करना पड़ती है, बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ता है, तब जाकर ये नंबर हम कहीं निकाल पाते हैं। तो किसान भाइयों, आप भी कमेंट करके बताएं कि ये पॉइंट या स्कोर वाला सिस्टम आपको कैसा लगा, क्या आपको इससे कोई मदद मिली या फिर नहीं। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो tractor tv पेज को लाइक करें। धन्यवाद।